दोस्तों, धरती लोक पर शिव चर्चा इतना क्यों होती है? नमस्कार दोस्तों, mahabigha चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं धर्मेंद्र। दोस्तों, शिव गुरु कथा सुनाने जा रहा हूँ तो वीडियो को लास्ट तक देखना। मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि जब भी कोई ऐसा वीडियो लाए तो अपडेट मिल सके सबसे पहले। आइए दोस्तों, चलते हैं कथा पर। एक बार शिव गुरु और नारद भगवान एक दूसरे से बात कर रहे थे। तभी नारद जी बोले कि शिव जी, धरती लोक पर शिव चर्चा इतना क्यों होती है? सभी लोग आपको शिव चर्चा इतना क्यों करते हैं? तभी शिव गुरु बोले, देखिए नारद मुनि, ये सवाल का जवाब आपको धरती लोक में मिलेगा, आप धरती लोक में जाकर पूछिए। नारद जी को शिव गुरु बोले कि आप इंसान का रूप लेकर जाइए और वहाँ जिस प्राणी का बच्चा आपको देखेंगे आप उसी से पूछेंगे। नारद जी बोले ठीक है। नारद जी धरती लोक में मानव के रूप में धारण करके उतरते हैं और सबसे पहले उन्होंने एक कौवे के बच्चे को जन्म देते हुए देखते हैं। नारद जी कौवे को बच्चे को पास जाकर उसको कान में पूछे कि धरती लोक में शिव चर्चा इतना क्यों होता है? पूछते ही कौवे के बच्चा मर जाता है। नारद जी बहुत दुख करने लगे। वे शिव गुरु के पास गए और बोले कि शिव जी, जैसे आप बोले थे वैसे ही किया, लेकिन कौवा का बच्चा मर गया, हमें इससे पूछे। शिव गुरु बोले कि नारद जी, आप इस सवाल का जवाब धरती लोक में मिलेगा, आप धरती लोक पर ही जाकर पूछिए। नारद जी फिर धरती लोक में मनुष्य के रूप में गए। इस बार आपको कुत्ता का बच्चा पैदा होते हुए देखा। जब कुत्ता का बच्चा का कान में पूछे कि शिव चर्चा इतना क्यों होता है, शिव गुरु धरती लोक में इतना प्रसिद्ध क्यों है, कुत्ता का बच्चा मर जाता है। ये देखकर नारद जी बहुत निराश हो जाते हैं। वे शिव गुरु के पास दोबारा जाते हैं और उससे पूछते हैं कि शिव जी, आप जो बोले थे हम वैसे ही किए, लेकिन इस बार फिर कुत्ता का बच्चा भी मर गया, अब हम क्या करें? शिव गुरु बोले, इस सवाल का जवाब धरती लोके में ही ढूंढना ढूंढना पड़ेगा, वहीं आपको जवाब मिलेगा। नारद जी फिर एक बार बड़ी आशा के साथ धरती लोक में प्रवेश किए। इस बार उनको एक गाय का बच्चा जन्म होते हुआ देखा। जब वो भी गाय के बच्चा के पास जाकर पूछे कि शिव चर्चा इतना क्यों होता है, धरती लोक में इतना इतना चर्चा क्यों होता है, तो गाय का बच्चा भी वहीं मर जाता है। नारद जी बहुत निराश हो गए और बहुत मन में मन विचार करने लगे कि हम इससे जिससे भी पूछे वे शिव चर्चा इतना क्यों होता है, शिव गुरु पूजा इतना क्यों होता है, धरती लोक में कहीं सभी मर गया। और इस बार हम शिव जी के इस सवाल का जवाब पूछेंगे। नारद जी बोले नारद जी बोले कि शिव गुरु अब इस सवाल का जवाब आपको ही देना पड़ेगा। नारद जी बोले हम जिससे भी पूछते हैं सब मर गया है, अब इस सवाल का जवाब आपको ही देना पड़ेगा। शिव गुरु बोले नारद जी इस बार आपको निराश नहीं होना पड़ेगा, आप जाकर दोबारा धरती पर लोगों से पूछिए, वहीं आपको जवाब मिलेगा। इस बार आप निराश नहीं लौटेंगे। नारद जी बहुत आशा और विश्वास के साथ दोबारा धरती लोक में कदम लिए। इस बार उन्होंने एक मोहल्ले में राजा का बेटा जन्म होते हुए देखा। राजा का बेटा बहुत सालों के बाद जन्म हुआ था, कम से कम पाँच दस साल के बाद उसका एक बेटा हुआ था। इसीलिए राजा महल में बहुत भीड़ और बहुत धूमधाम हलचल भी थी। सभी लोग राजा के बेटा को देख, देखने के लिए इच्छुक थे। राजा के दरबार पर सैनिक पहरा दे रहा था। नारद जी ऋषि मुनि के रूप में धारण करके राजमहल के पास पहुंचे, दरवाजा पर आए। नारद जी जो ऋषि मुनि का रूप धारण करके आए थे, वहाँ सैनिक से पूछे, सैनिक राजा के महल में इतना भीड़, इतनी हलचल क्यों है? सैनिक बोला कि आप नहीं पता, राजा का बेटा बहुत सालों के बाद हुआ है, इसीलिए इतना भीड़ है। ऋषि मुनि बोले कि क्या मैं भी राजा का बेटा को देख सकता हूँ? मुझे भी उसको देखना है। अभी सैनिक ऋषि मुनि को मना करने लगे और वहाँ से जाने के लिए कहने लगे। ऋषि मुनि नहीं माने और वहीं खड़ा हो गए। सैनिक बेबस होकर राजा को बुलाया और बोला, राजा जी आपके दरबार में एक ऋषि मुनि आए हुए हैं और वे बच्चे को देखने के लिए बहुत जिद कर रहे हैं। राजा जल्दी से आप आए और ऋषि मुनि से बात कीजिए। ऋषि मुनि बोले कि राजा हमको आपको बेटा को देखना है। राजा मान गया और राजा उन्हें अपने बेटे को दिखाने के लिए अनुमति दे दी। जब राजा और ऋषि मुनि एक साथ बच्चे को कमरे में पहुंचे तब ऋषि मुनि बोले, राजा हमको इस बच्चे से थोड़ी देर बात करनी है। राजा जी चौंक कर बोले, ऋषि मुनि ये बच्चा तो अभी दो घंटे पहले हुआ है और आपको आप से क्या बात करनी है? ऋषि मुनि बोले, देखिए राजा, हम इस बच्चे को की तलाश में यहाँ पर आए हैं, हमको इसके कान में कुछ कहना है। राजा बहुत सोचने के बाद बोला, ठीक है। ऋषि मुनि अपने इस बच्चे को अकेले में बात कर सकते हैं। अभी राजा अपने सभी सैनिकों और सभी लोगों के साथ कमरे में बाहर निकल गए और कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। नारद जी अपने असली रूप में आकर बच्चे के पास जाकर बच्चे को कान में बोले कि धरती लोक में शिव चर्चा इतना क्यों होता है, शिव चर्चा की पूजा इतना ज़्यादा क्यों होती है। वे बच्चा उठकर बैठ गया और बोला कि नारद जी, आप ये सवाल का जवाब हम कौवे का रूप में जन्म लिए थे उस समय हमसे पूछे थे, उसी जन्म में भी हमें मुक्ति मिल गया। जब हम कुत्ता का रूप में जन्म लिए थे उसी समय भी आप यही सवाल कानों में पूछे थे और उसी जन्म में हम हमको मुक्ति मिल गया। जब हम गाय के रूप में जन्म लिया थे तो मुक्त जन्म हो गया और उसी जन्म में भी आप मेरे कान में ये सवाल पूछे थे और उसी जन्म में भी हमको मुक्त मिला गया था। तो तीन जन्म में ही मुक्ति मिलने के बाद हमें इंसान के रूप में जन्म हुआ, क्योंकि जन्म के के साथ मेरा कान में शिव गुरु को नाम लिए थे, इसीलिए तीन जन्म में ही बहुत आसानी से मुक्ति मिल गया। इसीलिए धरती लोक में इतने शिव चर्चा होते हैं। ये सुनकर नारद जी का रोंगटा खड़ा हो गया और नारद जी चौंक गए। तो दोस्तों, आप जान गए कि धरती लोक में शिव चर्चा इतना क्यों होता है। सिर्फ कान में कहने ही से उनको मुक्ति मिल गया था और तीसरे ही मुक्ति के बाद उनको इंसान के रूप में जन्म ले लिए थे। तो दोस्तों, हमारा वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिएगा और कमेंट में हर हर महादेव जय श्री गुरु जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।